नमस्कार, मैं हूँ Dr Mrunalini Manoj और आप हमारे साथ जुड़े हैं because health is here. आप सभी को DUSSEHRA की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। Happy DUSSEHRA to all. DUSSEHRA, जी हाँ, आज का दिन सेलिब्रेट किया जाता है बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत। आज ही के दिन दशानन रावण को प्रभु श्री रामचंद्र जी ने मुक्ति दिलाई थी। उसी बात को ध्यान में रखते हुए आज हम आपके साथ कुछ पांच ऐसी Habits share करेंगे जो आज की तारीख में बिल्कुल भी दशानन रावण से कम खतरनाक नहीं है, और आपको उन बुरी Habits को, बुरी आदतों को आपकी अच्छाई के द्वारा अच्छी आदतों को अपना के उनका आज आपको खात्मा करना होगा। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहली हैबिट है चाय, गरम चाय। <laughs> जी हाँ, कॉफी और टी यानी कैफीन, जिसमें जो कैफीन होता है उसके बारे में मैं बात कर रही हूँ। कितना कप कॉफी पीते हैं आप दिन में, कितनी कप कॉफी या कितनी कप चाय पीते हैं आप दिन भर में, क्या आपने इसके बारे में कभी सोचा है? जी हाँ, मैं आपको बता दूं, अगर आप फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं, अपने आप बच्चे के लिए तैयारी कर रहे हैं, बच्चा प्लान करने की को-, तैयारी में है, तो आपको चाय कॉफी के लिए बिग बिग नो नो है। जी हाँ, आज के दिन मैं आपको बता दूं, जितना भी कप आप चाय कॉफी पीते हो दिन भर में, उसकी आधी मात्रा एटलीस्ट पूरा बंद करने की मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगी। अगर आपको पूरी बंद करना नहीं है पॉसिबल तो कम से कम उसे आधी मात्रा तो भी कर दीजिए। लाइक अगर आप चार कप दिन में चाय पीते तो आज, आज से आप दो कप चाय कर दीजिए। अगर आप तीन कप चाय पी रहे हैं तो डेढ़ कप कर दीजिए, दो कप पी रहे हैं तो एक कप कर दीजिए, और एक कप चाय पी रहे हैं तो यार क्या एक कप के लिए इतना रोना, छोड़ ही दो। क्योंकि, आ, रिसर्च ये कहता है कि सौ मिलीग्राम से ज़्यादा कैफीन अगर आपका पर डे आपकी बॉडी में जा रहा है तो ऐसे केसेस में फीमेल्स में, महिलाओं में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम दिखाई देता है, वो होता है एबॉर्शंस। जी हाँ, बार-बार गर्भपात होने का रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो प्लीज़ कॉफ़ी चाय को थोड़ा सा आप गुड बाय कह सकते हैं अगर आप फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं या प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो। दूसरी हैबिट के बारे में मैं बात करूंगी, स्मोकिंग। जी हाँ, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि स्मोकिंग की वजह से पुरुषों में स्पर्म्स पे बहुत बुरा असर पड़ता है। स्पर्म्स में मोस्टली डीएनए फ्रैगमेंटेशन बढ़ जाता है। ये जो डीएनए फ्रैगमेंटेशन की लेवल होती है, ये अगर पचास प्रतिशत से ज्यादा ऊपर चली गई तो आपकी वाइफ को रिकरेंट एबॉर्शंस का सामना, बार-बार गर्भपात का सामना करना पड़ सकता है। महिलाओं की अगर मैं बात करूं, महिलाएं अगर स्मोकिंग करती है तो आपको भी ये बातें छोड़नी होगी, ये आदत छोड़नी होगी, क्योंकि महिलाओं में स्मोकिंग का सबसे गहरा असर पड़ता है उनकी, अ, मेंस्ट्रुअल साइकिल पे। जी हाँ, आपको, हाँ, ये असर देखा गया है कि फीमेल्स में स्मोकिंग की वजह से अर्ली मेनोपॉज, जी हाँ, चार या पाँच साल पहले ही आपका मेनोपॉज आ सकता है, यानी आपकी माहवारी वक्त रहते उसके पहले ही आपकी माहवारी बंद हो सकती है, जो कि हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। सो आज के दिन आप तय कर सकते हैं कि स्मोकिंग पूरी तरह से बंद कर दीजिए, नहीं कर सकते तो एटलीस्ट उसकी जो आप जो भी सिगरेट्स आप दिन भर में ले रहे उसकी मात्रा तो भी कम कर दीजिए, आधी कर दीजिए, रिड्यूस कर दीजिए। तीसरा एक इंपॉर्टेंट हैबिट होता है जिसे आप चौंक जाएँगे, वो है excessive use of mobile phones. जी हाँ, आप मोबाइल से जुड़ी हुई कौन कौन सी गलतियाँ करते हैं आपको मालूम है? पहले मैं आपको बता दूँ, आप एक तो आपके मोबाइल फोन्स आपके पैंट के पॉकेट में रखते हो, दूसरा होता है आप कंटिन्यूअसली वाईफाई यूज करते हो या फिर ऐसे वाईफाई जोन में आप कंटिन्यूअसली रहते हो। तकरीबन मैंने ऐसे लोग दे, देखे हैं जो तकरीबन मोर देन 18 घंटे, दिन के 18 घंटे से ज़्यादा वो वाईफाई की रेंज में होते हैं, वाईफाई की जोन में होते हैं। आपका मोबाइल डेटा हमेशा चौबीसों घंटे ऑन रहता है। आपका मोबाइल रात को भी डेटा ऑन रहता है, क्यों चाहिए, लेकिन रात को भी डेटा ऑन ही रहता है जो, और बिल्कुल मोबाइल को वो अपने सिर के पास, तकिए के पास सिरहाने लेके सोते हैं सब लोग। ओवरनाइट मोबाइल आपका चार्जिंग पे रहता है, वो भी बिल्कुल सिर के पास। मैं आपको बता दूं, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा गलत है, ये बहुत ही ज़्यादा डिट्राइमेंटल इफेक्ट का आपके शरीर पर छोड़ते हैं। पता है कंटिन्यूअसली इन आ, सब मोबाइल से या वाईफाई राउटर से या फिर वाईफाई जोन में कंटिन्यूअसली रेडियो फ्रीक्वेंसी वाले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के कांटेक्ट में आप हमेशा रहते हैं। जी हाँ, और ये जो वेव्स होती है ये पुरुषों के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। पुरुषों में इन वजह से रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज ROS जिसे कहा जाता है वो तैयार होते हैं और ये ROS आपकी स्पर्म्स के हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं। जी हाँ, स्पर्म की क्वालिटी बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है इन ROS की वजह से। और जैसे कि स्पर्म्स की क्वालिटी अगर खराब हो गई है तो हो सकता है कि आप आगे चल के निसंतानता का, इनफर्टिलिटी का सामना करें। तो बेहतर रहेगा कि आप इन जो भी आदतें अभी मोबाइल से जुड़ी मैंने कही है उसमें से कुछ आदतें तो डेफिनेटली डेफिनेटली आप कम कर सकते हैं। आगे बढ़ते आगे की एक बुरी आदत है वो है वेट के रिलेटेड। जी हाँ, बीइंग टू थिन और बीइंग टू थिक। जी हाँ, अगर आप बहुत ज़्यादा लिथार्जिक हो गए हो गए हैं, आप बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं करते हैं, आप बहुत ज़्यादा पतले हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा मोटे हैं, दोनों भी चीज़ें बिल्कुल भी आपकी FERTILITY के लिए अच्छी नहीं होती है। दोनों का बहुत बुरा असर अपनी अपनी तरह से होता है। तो आज से आप कम से कम अपना एक्सरसाइज वेट मेंटेन करने के लिए, वेट बढ़ाने के लिए या वेट कम करने के लिए एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। कम से कम एक्सरसाइज शुरू कर दीजिए। Thirty minutes per day exercise, at least thirty minutes per day exercise तो बनता है और मैं डेली बेसिस पे कहूँगी। लेकिन अगर आप बहुत बिजी हैं, आपका शेड्यूल बहुत टाइट है, तो आप at least five days per week तो भी थर्टी मिनट्स पर डे इस तरह से एक्सरसाइज करना शुरू कर दीजिए। आज का DUSSEHRA का दिन इस बात को तय करने के लिए आई थिंक बेस्ट मुहूर्त होगा। उसके बाद एक बुरी हैबिट, बुरी हैबिट आपकी एक होती है नॉट गेटिंग इनफ स्लीप. अभी यहाँ पे कुछ लोग कहेंगे वाह वाह सोने के लिए कह रहे हैं। जी नहीं, मैं बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं कह रही हूँ। ध्यान से सुनिए मेरी बात। आजकल ये हो गया है कि बहुत बुरी आदत है कि आप देर रात तक जगते रहते हो। जी हाँ, आप मोबाइल पे, लैपटॉप पे, टीवी पे देर रात तक मूवीज देखना या फिर कोई काम करते रहते हो, जो कि बहुत बुरी आदत है। सुबह देर से उठते हो, ये बहुत बुरी आदत है। इसके दो नुकसान ये होते हैं, एक तो स्क्रीन टाइम बहुत बढ़ गया है जो आंखों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, और बायोलॉजिकल क्लॉक आपका बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है। और बायोलॉजिकल क्लॉक जब बिगड़ जाता है तो उस वजह से आपके शरीर में जाने अनजाने हमेशा देर रात तक जागने की वजह से स्ट्रेस हार्मोन यानी कि कॉर्टिसोल नामक जो हार्मोन होता है, स्ट्रेस हार्मोन जिसे कहते हैं हम लोग, वो कंटिन्यूअसली रिलीज होते रहता है। और जब ये स्ट्रेस हार्मोन कॉर्टिसोल आपकी बॉडी में कंटिन्यूअसली रिलीज होगा तो उसके इफेक्ट तो बॉडी पे दिखेंगे ही ना। जी हाँ, और वो आपकी FERTILITY को डेफिनेटली बहुत बुरा असर छोड़ता है। तो आज के दिन आप ये तय कर सकते हैं, जो भी आपका रात का सोने का टाइम है उससे पहले दो घंटे में सो जाऊंगा, उसके एक घंटा पहले मैं आज से सोने की शुरुआत करूंगा। प्लीज़ आपका बायोलॉजिकल क्लॉक मेंटेन कीजिए, सही वक्त पे सोना, सही समय पे उठना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और उसी के साथ साथ आप ओकेजनली कभी टीवी, मोबाइल पे, लैपटॉप पे काम करना, ओकेजनली मूवीज़ देखना, ये बात तो हो सकती है, लेकिन डेली बेसिस पे अगर आप ये कर रहे हैं तो ये बहुत गलत है। इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि बूंद बूंद से सागर बनता है ऐसा कहा जाता है, राइट? तो इन्हीं छोटी छोटी Health Habits से आपको एक अच्छी हेल्थ जरूर मिलेगी और आप एक बहुत अच्छी जिंदगी जी सकते हैं। फिर से एक बार आप सभी को DUSSEHRA की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Happy DUSSEHRA to all my viewers. और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूले। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और हमेशा हमारे साथ जुड़े रहिए, Because Health Is Here. नमस्कार।